सुना है कि अगर एक मेंढक को उबलते पानी में डालो तो उसमें से बाहर कूद जाएगा वो, पर अगर उसको पानी में डालकर पानी को धीरे-धीरे उबालना शुरू कर दो तो वो मर जाएगा मेंढक, पर उसको समझ नहीं आएगा कि क्या हो रहा है और वो बाहर नहीं कूदेगा। मुझे लगता है ये मेरी कहानी है।
This is Mind, Body, Money with Riya, presented by GMAX Studios.
Mind body money with me Riya एक इंग्लिश Podcast है जिसमें हम औरतों के मानसिक, शारीरिक और आर्थिक सेहत यानी कि मेंटल, फिजिकल और फाइनेंशियल Fitness की बात करते हैं। आपके पास भी अगर कोई सवाल हो आप लिख सकते हैं mind body money podcast at Gmail dot com पर जवाब देंगे हमारे पैनल ऑफ एक्सपर्ट्स।
नमस्कार, मेरा नाम अनिंदिता चैटर्जी है। मैं एक मेंटल Health काउंसलर हूँ। I am the mind part of this podcast.
नमस्कार, मेरा नाम अंकिता कालसी है। I am a Pilates movement instructor. मैं इस Podcast की Body एस्पेक्ट कवर कर रही हूँ।
Hi, I'm Ritu Sood Mathur. I'm an ex-banker and an independent financial planner. I am the money part of this podcast.
I think I stopped noticing me. मैंने खुद पर ध्यान देना ही छोड़ दिया। दूसरों का ख्याल रखते रखते इतनी मसरूफ हो गई थी। सुना है कि अगर एक मेंढक को उबलते पानी में डालो तो उसमें से बाहर कूद जाएगा वो, पर अगर उसको पानी में डालकर पानी को धीरे-धीरे उबालना शुरू कर दो तो वो मर जाएगा मेंढक, पर उसको समझ नहीं आएगा कि क्या हो रहा है और वो बाहर नहीं कूदेगा। मुझे लगता है ये मेरी कहानी है। मैंने ना बोलना सीखा ही नहीं, या अगर सीखा तो भूल गई। I forgot to say no. ऐसा नहीं है कि बहुत बड़ी चीज़ें लोग मांग रहे थे मुझसे, हजार लाखों छोटी-छोटी चीज़ें थी और शायद हर एक के लिए मुझे अपने कंफर्ट जोन से बाहर जाने की कोई ज़रूरत नहीं थी, पर हर बार लगा थोड़ा सा ही तो है, तो खुद को धकेल दिया। इसी को शायद कंडीशनिंग कहते हैं। मुझे सिखाया गया था हमेशा दूसरों की मदद करो, हमेशा तमीज़ से पेश आओ, और यही सब बातें मैंने अपना लिया अपने जहन में। और मुझे ये एहसास था कि अगर किसी की मदद की जा सकती है तो ज़रूर करो, तो मैंने किया। कुछ लोगों ने नज़रअंदाज भी कर दिया। हर कोई अ, शुक्रगुजार था ऐसा भी नहीं था। कईयों को तो समझ ही नहीं आया कि मैं क्या कर रही हूँ। और धीरे-धीरे ये उनकी आदत में शामिल हो गई कि मैं तो ऐसा करूँगी ही।
दूसरों की मदद करना और अपने दायरे बनाकर रखना, इन दोनों चीज़ों के बीच में मैं उलझ गई। मैंने सबको गलत मिसाल दी। I set the wrong precedent. मैं एक बार एक थेरेपिस्ट के पास गई थी और उसने मुझे कहा कि ऐसा नहीं कि तुम्हारी बाउंड्रीज नहीं, तुम्हारे दायरे नहीं, पर पता नहीं क्यों लोगों को लगता है कि वो उसको लांघ कर जा सकते हैं। It's okay to trample all of them. मैं जानती हूँ कि ऐसा होता रहा क्योंकि इस सब का कोई परिणाम नहीं था, देयर वर नो कॉन्सिक्वेंसेस, और ये मेरी अपनी कंडीशनिंग थी। मैं हमेशा किसी और के बुरे बर्ताव के लिए बहाने बनाती रही, खुद ही अंदर ही अंदर उसको माफ़ करती रही, उसको जस्टिफाई करती रही। पर सच तो ये है कि मैं college में जैसी थी अब मैं बिल्कुल वैसी नहीं हूँ, एकदम भी नहीं। और अपनी अम, गलतियों का या अपने डाउनफॉल का मैं इल्ज़ाम किसी और पे नहीं डालती। मैं खुद ही जस्टिफाई करती रहती हूँ कि मैं क्यों ऐसी बन गई और बाकी सबको बेनिफिट ऑफ द डाउट देती रहती हूँ हमेशा। मेरी थेरेपिस्ट ने ये भी कहा कि तुम्हारे प्रॉब्लम्स हैं और तुम ये जानती हो और तुम ये मानती हो, पर तुम्हें एक सोल्यूशन तक भी पहुंचना है। अ, अब पचास साल की उम्र होने लगी है, बहुत सारे करीबी दोस्त हैं, परिवार है, जो नहीं जानेंगे कि इस नए इंसान से कैसे वो जूझें। अगर मैंने सबको ना बोलना शुरू कर दिया तो वो हैंडल नहीं कर पाएंगे क्योंकि ऐसा मैंने कभी किया ही नहीं है। और हर बार, हर रोज़ मैं खुद से कहती हूँ कि करो, करो और जस्टिफाई मत करो, it's a work in progress. पर मैं बार बार चूक जाती हूँ। I drop the ball frequently, but at least I realise that I dropped it. और हाँ, थेरेपिस्ट के पास रेगुलरली अभी तक गई नहीं हूँ, समय ही नहीं मिला अभी तक। आह, Anindita, this sounded a lot like the story of a lot of women's lives in India to me, क्योंकि मुझे लगता है Ghar grihasti, एक्सटेंडेड family, you know, rishtedaar, परिवार।
Yeah.
अ, ये एक और चीज़ इन्होंने मुझे एक और फॉलो अप मेल में लिखा था जो अ, बाद में ऋतु के शायद काम में आए। शी इज़ एन आर्टिस्ट और ये खुद अपना आई थिंक पॉटरी या जो भी करती हैं खुद बेचती भी हैं, तो ऐसा नहीं है कि ये पूरी तरह से फाइनेंशियली डिपेंडेंट है और इनका एक क्रिएटिव आउटलुक भी है। But yeah, Anindita, I mean, what do you say? I mean, somebody's told her she has boundaries, but she doesn't maintain them.
अच्छा Riya, एक चीज ना मैं बिल्कुल पॉइंट आउट करना चाहूँगी कि ये जो इनकी दुविधा है ना कि यार पहले तो बताया था सबका भला करो, सबका सोचो, ये Riya हम सबकी दुविधा रह चुकी है, क्योंकि आप सोचो आपको भी घर पे यही सिखाया है, क्योंकि इंडियन वैल्यू सिस्टम में ही ये है कि दूसरों का सोचो अपने से पहले।
हाँ।
और
एक्चुअली मैं I would like to give a shout out to my parents here for one quick second. मुझे ये कभी नहीं बताया गया था और मुझे लगता है मेरी जिंदगी में बहुत फर्क पड़ा है इस बात का। So big thank you to mind Baba.
<laughs> बहुत, ये तो बहुत बेहतरीन बात है, बट, um, मैं अपनी बात कह सकती हूँ और मैं शायद बहुत, अ, लोगों के लिए कह सकती हूँ, और ये लड़का लड़की में फर्क नहीं, ये सबको ही बताया गया है। हाँ, औरतों को थोड़ा ज्यादा बताया जाता है।
हम्म, जी, जी।
अब क्या है कि जब आप, अ, व्हेन यू आर ग्रोइंग अप, आप, आप बड़े हो रहे हो तो आपको बताया जाए बेटा अपना मत सोचो, टेबल से सब, सब, सबसे बड़ा फल आप मत उठाओ, सबसे, अ, यू नो ज्यादा चीजें मत मांगो, सबसे सबका सोचो, पहले आसपास देखो क्या माहौल हो रहा है, उस तरीके से बात करो। अब वाइल इसमें बहुत मेरिट भी है, क्योंकि आपको जब आप सोसाइटी या कम्युनिटी में रहते हैं दूसरों का भला करना इसमें कोई गलत नहीं है, पर आई थिंक इसमें जो हम, हम जब ब-, बड़े होते हैं, हम बच्चे ये चीज ले लेते हैं कि हमारी जरूरतों पे ध्यान मत दो, सिर्फ दूसरे की जरूरतों पे ध्यान दो।
हम्म। हम्म।
इसका एक और पहलू ये है Riya कि हमने अपनी माओ को करते हुए देखा है। अगेन मैं सबकी माओ के बारे में नहीं बोलूँगी, पर मैंने अपने घर में तो बहुत देखा है, दोस्तों के घर में भी देखा है कि उनकी माएँ सबसे आखिर में खाना क्या खाती हैं बैठ के, सब खाना खा के उठ गए, वो, वो औरत कभी-कभी बेचारी खाना बनाते हुए साइड में ठीक है हो गया, फिर खा लिया कुछ, अच्छा फिर उसके बाद, अ, सब चीजों में सैक्रिफाइस करना।
जी। जी। हम्म, बिल्कुल।
तो अच्छा हमारे ना, अ, क्या कहूँ, मतलब माइथोलॉजी की एक्सपर्ट नहीं हूँ, बट इतना तो पता है कि सैक्रिफाइस को बहुत बड़ा माना जाता है, अ, हमारे माइथोलॉजी में और एंशिएंट विजडम में।
हम्म। जी, जी, बिल्कुल, जी।
अब इसके चक्कर में ना बहुत सारी चीजें जो हमने बड़े बड़े होते हुए सीखा है, बाद में अडल्ट होके लगता है यार ये कैसे हो रहा है, ये, ये तो ठीक नहीं हो रहा है, एक मैं ही करी जा रही हूँ, दूसरा तो कर ही नहीं रहा है।
हम्म।
वहाँ पे वो ये भी कहती है कि उन्होंने तो एक्नॉलेज भी नहीं किया।
हम्म, हम्म।
एक्नॉलेज इसलिए भी कभी-कभी नहीं हो पाता Riya क्योंकि लोग एंटाइटल्ड फील करते हैं।
हम्म।
अब तुम मेरी दोस्त हो, तुम तो ये करोगी, तुम मेरी बीवी हो इतना तो बनता है, तुम मेरी बेटी हो इतना तो कम ऑन यार, इतना तो तुम करोगी ना, देखो सब कर रहे हैं।
हम्म, हम्म।
तो हम पीछे जाके चीजें बदल नहीं सकते Riya, ये हम सब जानते हैं। और ये जो बाउंड्रीज का कॉन्सेप्ट है ना, ये एक तरह से मैं कहूँगी इंडिया में या इंडियन वैल्यू सिस्टम के साथ कहीं पे हमेशा ही लॉगर हेड्स होगा।
और आजकल क्या हुआ है, इंस्टाग्राम ट्विटर पे इतना लिखना हो रहा है ना कि uphold your boundary, uphold your boundary. मैं, मेरे साथ जो लोग काम करते हैं वो जब आके बात करते हैं, मैंने कहा कभी कोशिश करना अपनी माँ के साथ अपहोल्डिंग बाउंड्री, ठीक है ना?
हम्म।
तो वो अभी भी बोलेंगे क्या बाउंड्री, कहाँ की बाउंड्री, मैंने कह दिया तो नहीं जाना, नहीं कहना।
<laughs>
तो आ, मतलब I I don't want to make it into a joke, पर मैं ये बात कहने की कोशिश कर रही हूँ कि मैं पचास साल की हो गई हूँ, कोई बात नहीं, अभी आगे भी तो जिंदगी है ना, तीस साल चालीस साल अब जितनी भी जिए माशाल्लाह बहुत जिए, तो अगले चालीस साल अच्छे कटे। तो उसके लिए हमें दो तीन चीजें करना पड़ेगा। और ये जो बाउंड्रीज अपहोल्ड की बात होती है, पहली बात तो बहुत मुश्किल है बाउंड्री क्रिएट करना, अगर आपने की है तो दो तीन चीजें मैं बता सकती हूँ। एक तो इंसान को आप रीजन दीजिए कि आप ना क्यों बोल रहे हैं। जैसे कि मेरे को आज डिनर पे नहीं जाना, तो हम बोलने से हिचकिचाते हैं क्योंकि हमें लगता है कि अरे यार वो बुरा मान जाएगा, शायद वो बुरा मान जाए। पर अगर आप बोलो कि ऐसा है कि इतना लंबा दिन था, उसके बाद ये काम था वो काम था, इसलिए मैं नहीं जा पा रही हूँ, तो थोड़ा सा डिले कर देते हैं, अगले दिन चले जाते हैं या एक हफ्ते बाद चले जाते हैं। आप ना से पहले एक रीजन दीजिए। दूसरी बात, ओवरऑल असर्टिव होना जरूरी है, क्योंकि अगर आप ओवरऑल असर्टिव होंगी तो ना बोलना आसान रहेगा। और तीसरा, आपको इस बात पे काम करना पड़ेगा या समझना पड़ेगा, इंटरनलाइज करना पड़ेगा कि आपके बाउंड्री सेटिंग से या आपके बाउंड्री अपहोल्डिंग से जो लोग खफा और नाराज हो जाते हैं वो आपके सगे तो कभी है ही नहीं ना।
हम्म, हम्म।
क्योंकि अगर हम इंसान का सिर्फ हाँ ले सके और ना ना ले पाए तो वो हमारा सगा कैसे हुआ?
बिल्कुल, और ये बहुत मतलब like she said it's a work in progress. और मैं अनिंदिता ने जो बोला, मैं अम, हमारी इस Women ऑफ इंटरेस्ट को दोबारा बताना चाहूँगी कि जब आप कहते हो कि लोग आपका ये नया चेहरा एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे, तो कहीं आप अभी भी उनका अप्रूवल ढूंढ रहे हो, और ये प्रोसेस ही है उस अप्रूवल के चक्रव्यूह से निकल जाने के लिए। तो धीरे-धीरे ही होगा, और कहीं तो वो लोग क्या कहेंगे। मैंने एक प्ले में एक कमाल की लाइन सुनी थी, I had watched a play where a character said, अगर लोग क्या सोचेंगे ये भी मैं सोचूंगा तो फिर लोग क्या सोचेंगे। <laughs> Which I thought was a brilliant line कि लोगों को अपनी सोचने दो, आप उनकी चिंता ना करो, आपने पहल की है। और अम, Ankita, you know, physical well-being, feeling good about yourself, creating, you know, हम फिजिकल में Fitness या सेक्सुअल Health की बात करते हैं, पर मुझे कभी-कभी लगता है जब हम कहते हैं कि I need space, that is such a physical word actually.
आप गौर से सोचो तो हमारी बाउंड्रीज अपने आप में, अपनी के साथ भी काफी अच्छी नहीं होती।
जी। हम्म हम्म।
और ये भी ना अपब्रिंगिंग, हमें पता नहीं, हमें शायद काफी सारी फैमिलीज में सिखाया क्यों नहीं कि आप अपनी, अपने शरीर का ख्याल रखो, अपने डाइजेस्टिव सिस्टम का ख्याल रखो, अपनी सेहत का ख्याल रखो।
जी।
बढ़ते हो, पढ़ रहे हो, मार्क्स अच्छे आने चाहिए, पर खाना कैसे खाते हैं, क्या खाना खाते हैं, अपनी सेहत अच्छी रखने के लिए चालीस साल की उम्र में डायबिटीज नहीं होनी चाहिए, तो चॉकलेट नहीं खाते, ये किसी ने कभी बताया नहीं।
हम्म। जी जी।
मेरा पहला सजेशन होगा कि अपने आप को थोड़ा सा रिलैक्स कर देना, अपने आप को थोड़ा सा पैम्पर करना, अपने आप को अटेंशन देना एंड द एज ओल्ड मालिश के लिए जाना। Massage is amazing, relax your nervous system, it is very nice.
So sweet.
आप अपने आप का सब करो, अच्छा फील होगा आपके Mind को, आपकी Body को, you will feel refreshed. फिर उसके बारे में सोचो, कोई क्लास ढूंढो, traditional yoga class, deep pranayama class, self conditioning class, maybe a therapist, maybe another friend who with something, but please go for a massage.
hmm. ji. ji. How lovely, I love it. Go for a massage, ये बहुत अच्छा है and it will make such a big difference. Ritu, जैसा कि मैं कह रही थी, इनके एक फॉलो अप मेल में इन्होंने लिखा था ये एक आर्टिस्ट भी हैं और ये अपना काम कमीशन भी करवाती हैं और आई थिंक अपनी पॉटरी बेचती भी हैं और एक क्रिएटिव आउटलेट तो है ही, वो एक इनकम का भी जरिया है। And yet she feels the way she feels कि इनकी अपनी कोई आवाज़ नहीं है, इनका अपना कोई वजूद नहीं है। Imagine an artist feeling this way and and a successful artist.
मैं ये कहना चाहूँगी कि किसी भी इंसान का सेल्फ कॉन्फिडेंस और सेल्फ एस्टीम बढ़ता है अगर आपकी कमाई अच्छी हो, तो वो ज़रूर इस पर कंसंट्रेट करें। अगर वो कमीशन्ड आर्टिस्ट हैं तो ज़रूर अपनी पैशन को फॉलो करते हुए और, और आर्ट, और आर्ट्स की कमीशनिंग की जिम्मेदारी लें। और जब वो ये करेंगी और पैसे अच्छे कमाने लगेंगी अपने आर्ट के जरिए से, तो एक अपने आप से ही उनमें सेल्फ कॉन्फिडेंस और सेल्फ एस्टीम बढ़ जाएगा, जिससे वो बाकी सब अपनी प्रॉब्लम्स या बाकी सब वो जो ना कहने में जो हिचकिचाहट है या कुछ भी है, वो दूसरों को ना सुनने में एक्चुअली आसान होने लगेगा जैसे ही आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस और एस्टीम बढ़ेगा। तो वो अपने आर्ट को जरूर फॉलो करें और वो जो आ, आ, वो जो, उसको आ, मतलब उसको अच्छा अपना कमाई का जरिया बनाए।
जी।
And considering that she has a source of income, financially speaking, can she do something that contributes to her sense of control of having, you know, because she seems to have a loss of control, sense of loss of control over her own life. और Money हमें बहुत एक कंट्रोल और और सिक्योरिटी की फीलिंग देती है। तो um, is there something, and considering that she does have a source of income, is there something she can use?
So maybe she should just invest in that a little bit more in terms of time and scale at which she's doing it. Uh, because, you know, when you're doing something, um, also I, like I said, I'm not a mental health expert, but मुझे ये लगता है कि maybe अगर वो थोड़ा सा कुछ um, अपने, you know, जो अच्छा लगता है कोई किसी भी इंसान को, जो वो जो अपना पैशन फॉलो करे या जो उसको अच्छा लगता है वो करे, अपने नजरों में आपकी इज्जत आपकी बढ़ जाती है।
Hmm hmm
फिर ये फर्क नहीं पड़ता है कि लोग कैसे एक्सेप्ट कर रहे हैं कि नहीं एक्सेप्ट कर रहे हैं, क्योंकि उनकी प्रॉब्लम मुझे जो लग रही थी वो ये कहा कि लोग एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं उनके चेंज को, कि वो ना बोलना अब शुरू कर रहे हैं। तो अगर वो अपने करियर में आ, अगर इम्प्रूवमेंट और करती रही तो शायद उनको बहुत ज्यादा सोचने की भी जरूरत नहीं है कि लोग क्या कह रहे हैं।
जी। हाँ, और आर्ट तो मुझे लगता है is the greatest escape available to anyone. और आपकी चाहे मतलब फाइनेंशियली तो वो तो आप जितना काम करेंगे आपको आर्ट के ज- को जो अ, सराहा जाएगा, जो उसकी वैल्यू दी जाएगी, वो डायरेक्टली हमें लगता है हम वैल्यूड हो गए हैं जब हमारे काम को वो वैल्यू मिलता है।
या
और वो एक क्रिएटिव एक्सप्रेशन भी है और एक आउटलेट भी है।
बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ, तो एक और अनामिका हमारे साथ जुड़ी, Mind Body Money तक अपने सवाल और अपनी उलझनों को लेकर आई। मुझे बहुत ताज्जुब इस बात से भी होता है कि कितनी सारी औरतें अनामिका ही रहना चाहती हैं। इससे भी ना मुझे एक चीज़ समझ में आती है कि शांति को, स्टेबिलिटी को, अमन को कोई नहीं तोड़ना चाहता। औरतों की ये कंडीशनिंग ही है कि इस सवाल के साथ मेरा नाम तक ना जुड़े। और इसमें भी मुझे लगता है एक सीख है हम सब के लिए कि हम कितना ज़्यादा दूसरों के कंफर्ट के बारे में सोचते हैं और अपने कंफर्ट को नज़रअंदाज कर देते हैं। खैर अनामिका जी, आपने सुनी अ, सबकी बात, अ, अनिंदिता की बात, अ, अंकिता की बात और रितु की बात। आप एक कलाकार हैं और एक कलाकार को बहुत गर्व होना चाहिए अपने काम पर और बहुत ज़्यादा स्वाभिमान तो होता ही है कलाकारों में। तो अगर आप अपनी आइडेंटिटी खोती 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 इस हद तक पहुँच गई हैं कि आप कहती हैं I stop noticing myself, तो ये बहुत बड़ी बात है। अपनी कला का सहारा लीजिए और धीरे-धीरे ना बोलना तो सीखना ही पड़ेगा। जैसा कि अनिंदिता ने कहा कि अगर आपको शुरुआती तौर पे कोई झगड़े मसले नहीं चाहिए तो थोड़ी-सी एक वजह दीजिए कि आप ना क्यों बोल रही हैं। ये मुझे बहुत अच्छा टिप लगा कि एक लाइन साथ में कि मैं ये ऐसा नहीं करना चाहती क्योंकि, से शायद अगले को समझ में आ जाए। After all these are people who love you and who care for you. और ये मसाज वाला आइडिया बहुत स्वीट था अंकिता का। और रितु ने तो कहा ही है, अपनी कला की तरफ मुड़िए बार बार, फाइनेंशियली भी और अपने स्वाभिमान के तौर पे भी बार बार उसको देखिए और समझिए कितनी वैल्यू है आपके अंदर। ये जो प्रतिभा है, ये क्रिएटिविटी है, वो बार बार सूरज की तरह आपको रोशन कर दे, आपको अंदर से एक नूर दे। हम यही दुआ करेंगे। Take lots of care, do write back to us and do value your mind, body and money.
That was Mind, Body, Money with Riya, presented by GMAX Studios. This podcast was produced by RM Word Pictures. Audio design, Indranil Bhattacharjee.